इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने iQOO Z9 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फोन की ना वीडियो कॉल की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके फोन में वीडियो कॉल की प्रॉब्लम आती है ना तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है, देखिए सबसे पहले आपको अपने फोन को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है, ठीक है। अगला काम ये करना है, आपके फोन में फाइल का ऐप होता है, इसे ओपन करना है, इस फाइल के ऐप को, ठीक है। इसमें आपको नीचे ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में सबसे ऊपर इस सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन टैप करना है। इस वाले पेज में आपको नीचे आना है। यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये स्टोरेज एंड कैच पे टैप करना है। यहाँ पर आपको एक क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है, तो आपका कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाता है, ठीक है। अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है। मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करने के लिए मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर आपको सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे रीसेट ऑप्शन ये शो होता है, इसे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लाएगा। रीसेट ऑप्शन की सेटिंग टैप करेंगे। अगले पेज में सबसे ऊपर है reset wifi mobile and Bluetooth पे टैप करना है। यहाँ पर आपको नीचे रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। अब आपको यहाँ पे स्क्रीन लॉक एंटर करना है मोबाइल फोन का, ठीक है। अब इसे राइट क्लिक करना है। आपको नेक्स्ट पेज में सबसे नीचे रीसेट सेटिंग पे दोबारा टैप करना है। आपको थोड़ी देर में नीचे लिखा हुआ आ जाता है network setting have been reset, ठीक है। अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपको जो अपने है ना मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। पहले फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर आपको सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सिस्टम अपडेट आपको लिखना है। आपको नीचे सिस्टम अपडेट का ये ऑप्शन आता है, इसे टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर आपको सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे ना ये ऑप्शन मिलता है erase all data factory reset, इसे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लाएगा। Erase all data factory reset पे टैप करेंगे तो अगले पेज में सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा पे टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की वीडियो कॉल की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या आप अपने फोन के डेटा का बैकअप ले लीजिए, ठीक है। और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है, ठीक है ना। तो ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सभी प्रोसेस आपको यूज करना है, इससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी वीडियो कॉल की, ठीक है।